Hello friends, welcome back to my channel official M.Rao. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं UPSSSC PET का जो पेपर वन यानी कि SHIFT-1 जो पेपर हुआ है 15 अक्टूबर 2022 को मॉर्निंग सेशन में, तो उसी की हम लेकर आए हैं आंसर की। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। तो हमारे पास क्वेश्चन है, भारत के किन दो शहरों के बीच अकासा एयर की पहली उड़ान का उद्घाटन किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर है मुंबई से अहमदाबाद, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत बड़े चलो अभियान में से किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है संस्कृति मंत्रालय द्वारा, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना ने जुलाई 2022 में कौन सा नामक एक अखिल भारतीय उपग्रह संचार अभ्यास का आयोजन किया था? तो इस उपग्रह का नाम है स्काई लाइट, यानी इसका ऑप्शन है A. Next question number four, question number four, किस केंद्रीय मंत्री की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में नशीली दवाओं की तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया है केंद्रीय मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में, यानी इसका करेक्ट आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? तो ये राज्य है गोवा, यानी इसका करेक्ट आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का पड़ोसी देश नहीं है? तो चीन भी पड़ोसी देश है, मालदीव भी है, म्यांमार भी है, यूएई नहीं है, यानी कि यूनाइटेड अरब इमीरेट्स ये पड़ोसी देश नहीं है, यानी सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Next question number seven, question number seven है, निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने के लिए ए फोर्टीन भारत में नीले कड़ी केंद्र की शुरुआत की है? तो यह है आईआईटी मद्रास, यानी इसका करेक्ट आंसर है बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, स्वतंत्रता के बाद भारत की आधार भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का नाम बताइए। तो भाषा के आधार पर पहला राज्य बना है आंध्र प्रदेश, यानी इसका करेक्ट आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लोकसभा में पद धारण करने की न्यूनतम आयु क्या है? तो यह है पच्चीस वर्ष, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे मनाया जाता है बाईस मई को, यानी इसका करेक्ट आंसर है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो ये नदी द्वीप है माजुली द्वीप, यानी इसका करेक्ट आंसर है B. Next question number twelve, निम्नलिखित में से हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? तो हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा है हंगेरियन फोरिंट, यानी इसका करेक्ट आंसर है D. Next question number thirteen, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है स्विट्जरलैंड में, यानी इसका करेक्ट आंसर है ए।
Next question number fourteen, fourteen है में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक पावर्स ऑफ द माइंड लिखी है? तो पावर्स ऑफ द माइंड पुस्तक लिखी है स्वामी विवेकानंद ने, यानी ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। Next question number fifteen, U N F C C C का अर्थ में से क्या है? तो इसका अर्थ है United Nations Framework Convention on Climate Change, यानी ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, नौटंकी में से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये उत्तर प्रदेश, यानी कि डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अब ये अनुच्छेद था, यानी कि ज्ञान राज के संचित कोष को ही साहित्य कहा जाता है। साहित्य जहाँ समाज को प्रभावित करता है। तो ये आपका था पूरा पैसेज, इसको मैं पढ़ूंगा नहीं। जो तोप तथा तथा तलवारों में भी नहीं होती, यानी यहाँ तक था। तो इसका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, साहित्य अपने दायित्व का निर्वाह किस प्रकार पूरा करता है? तो ये करता है दुष्प्रभावों को सामने लाकर, यानी इसका correct answer A. Question number eighteen, question number eighteen है कि केवल साहित्य केवल समाज का दर्पण क्यों नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है क्योंकि साहित्य द्वारा समाज की विडंबनाओं और विसंगतियों पर प्रहार करके उनमें सुधार लाने की कोशिश की जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उचित शीर्षक क्या हो सकता है? तो इसका सब सर्वाधिक उचित शीर्षक हो सकता है साहित्य और समाज, यानी कि डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्यकार समाज के प्रति अपने उद्देश्य को कैसे परिपूर्ण करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है डी ऑप्शन, साहित्यकार समाज में अपनी कृतियों द्वारा आशा का संचार करता है और उत्साह एवं कर्तव्यवाद का संदेश देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन, साहित्य में किस तरह की पुरानी पीढ़ियों की जानकारी देता है? तो इसका करेक्ट आंसर है साहित्य राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, संस्कृति, सभ्यता, पूर्वजों के विचार, अनुसंधान आदि तत्कालीन साहित्य द्वारा ही जाने जा सकते हैं, यानी ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। Next question number twenty two से ट्वेंटी सिक्स तक ये आ गया, यानी ये पैसेज दिया था, यानी कि सत्य की आराधना भक्ति है, यहाँ से लेकर ये आपका था पैसेज सत्य दूर हटता जाता है। तो इसका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सत्य और अहिंसा के मार्ग को असी की धार, धार पर चलने के समान क्यों बताया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी, क्योंकि सत्य और अहिंसा का मार्ग जितना सीधा और उतना ही तंग है और इस पर मार्ग पर चलना अत्यंत कठिन है, कठिन है, यानी D option. Question number twenty three, twenty three है सत्य रूपी परमेश्वर की रत्न चिंतामणि को प्राप्त करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है अंतर्निहित सत्य का साक्षात्कार करें।
Next question number twenty four, गद्यांश में चिरस्थायी शब्द का कौन सा विलोम शब्द प्रयुक्त हुआ है? तो चिरस्थायी का हुआ है क्षणभंगुर, यानी कि B option. Next question number twenty five, twenty five सत्य की तलाश कैसे की जानी चाहिए? तो ये की जानी चाहिए श्रद्धापूर्वक अंतः विद्वान सत्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए इस सत्य का साक्षात्कार करें, यानी C option. Next question number twenty six, twenty six है जिज्ञासु को सत्य व अहिंसा के पथ पर चलते समय संकटों का सामना कैसे करना चाहिए? तो संकटों को सहते हुए निमित्त नाश किए बिना आगे बढ़ना चाहिए, यानी डी ऑप्शन। अब ये आपका ये मैथ सेक्शन है, इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन से थर्टी वन तक ये आपका टेबल दी गई है। इसमें बताया गया कि वर्ष दो हज़ार ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह में कितनी सैलरी थी, ईंधन में परिवहन पर कितना खर्च हुआ, बोनस कितना मिला, ऋणों पर ब्याज कितना है और कर टैक्स कितना लगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन इसमें पूछा गया इस दी गई अवधि के दौरान कंपनी द्वारा भुगतान की गई बोनस की कुल राशि इस अवधि के दौरान भुगतान की गई वेतन की कुल राशि का लगभग कितना परसेंट है? तो ये है जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट, यानी C option. Question number twenty eight, twenty eight है दो हज़ार ग्यारह में इन सभी मदों पर कुल व्यय दो हज़ार पंद्रह में कुल व्यय का लगभग कितना परसेंट था? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ए, यानी कि sixty eight point three three percent. Next question number twenty nine, इस अवधि के दौरान कंपनी को प्रतिवर्ष ब्याज की औसत राशि कितनी चुकानी पड़ी? तो ये है twenty six point six six lakh, यानी D option. Question number thirty, thirty कि सभी वर्षों के लिए करों पर कुल व्यय और सभी वर्षों के लिए ईंधन और परिवहन पर कुल व्यय के बीच का अनुपात क्रमशः लगभग है। तो ये है एक सौ नौ अनुपात एक सौ इक्यावन, यानी कि D option. Next question thirty one, thirty one है वर्ष दो हज़ार तेरह के दौरान इन मदों पर कंपनी का कुल व्यय कितना है? तो थर्टी वन का करेक्ट आंसर है सी, यानी कि सात सौ अड़तीस दशमलव चार चार लाख। आप क्वेश्चन नंबर थर्टी टू से थर्टी सिक्स तक ये आपका पैसेज दिया गया है, इसमें एक टेबल दी गई है, आर्ट आल्टो, स्विफ्ट, टियागो, मिनी और क्विड, इनका कार का माइलेज दिया गया है, डीजल की औसत मात्रा और कुल लगा समय। तो इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, थर्टी टू का जो करेक्ट आंसर है यानी कि आल्टो और क्विड द्वारा एक दूसरे से मिलने के बाद अपने गंतव्य तक पहुँचने में लगने वाले समय का अंतर क्या है? तो यह है जीरो घंटा, यानी कि दोनों एक समान समय पर पहुँचेंगे। Question number thirty three, thirty three में इसमें पूछा गया है दिए गए समय से अनुपात ज्ञात कीजिए। थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर है सी, यानी कि छप्पन रेशियो निन्यानवे, यानी कि C option.
Next question number thirty four, thirty four का करेक्ट आंसर है बी, यानी कि पच्चीस रेशियो छत्तीस। Question number thirty five, thirty five है दस दिनों के दौरान टियागो और मिनी द्वारा तय की गई कुल दूरी का अनुपात कितना था? तो थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर है डी, अठारह रेशियो पच्चीस। Question number thirty six, thirty six का करेक्ट आंसर है बी, यानी इकसठ kilometre per hour. A car A और बी की औसत गति के बीच अंतर जो है इकसठ किलोमीटर पर आवर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है थर्टी सेवन, थर्टी सेवन में देखते हैं तो 2003 के दौरान कंपनी में कार्यरत कर्मचारियों की संख्या थी। थर्टी सेवन का है ए, यानी पाँच हज़ार थी। Question number thirty eight, thirty eight का जो करेक्ट आंसर है वो है ए, यानी एक परसेंट। इसमें पूछा गया वर्ष 2002 से तीन तक कर्मचारियों की संख्या में लगभग कितने परसेंट की वृद्धि या कमी हुई? तो एक परसेंट की वृद्धि या कमी हुई। Next question number thirty nine, thirty nine का करेक्ट आंसर है डी, छियानवे दशमलव एक पाँच percent. Question number forty, forty का जो करेक्ट आंसर है वो है बी, नौ रेशियो तेरह, अधिकतम संख्या अनुपात जो है तो nine upon thirteen. Question number forty one, forty one का करेक्ट आंसर है डी, यानी कि दो हज़ार दो। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू से फोर्टी सिक्स तक ये दिया गया है, इसके आंसर देख लेते हैं, सीधा मैं आंसर बताऊंगा। फोर्टी टू का जो करेक्ट आंसर है वो है सी, दो हज़ार बारह और दो हज़ार सत्रह। Question number forty three, forty three का जो करेक्ट आंसर है वो है डी, यानी एक सौ सैंतीस दशमलव पाँच percent. Question number forty four, forty four का जो करेक्ट आंसर है वो है बी, दो हज़ार सत्रह। पिछले वर्ष की तुलना में किस वर्ष उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि अधिक थी? दो हज़ार सत्रह में अधिक थी। Question number forty five, forty five का जो करेक्ट आंसर है वो है बी, यानी कि चार वर्ष। Question number forty six, forty six का जो करेक्ट आंसर है वो है सी, यानी कि बीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number forty seven, forty seven का करेक्ट आंसर है प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था राजगीर में, यानी कि सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number forty eight, forty eight का करेक्ट आंसर है मौर्य सम्राट Ashoka. Question number forty nine, forty nine का करेक्ट आंसर है ए, यानी कि शाहजहाँ।
Question number forty sorry fifty, fifty का करेक्ट आंसर है ताम्र पाषाण युग यानी A option. Question number fifty one, fifty one का करेक्ट आंसर है भूदान ग्रामदान, ये आंदोलन हुआ था विनोबा भावे द्वारा, यानी डी ऑप्शन है यानी करेक्ट हो जाएगा। Question number fifty two, fifty two का जो करेक्ट आंसर है वो है कमला देवी चट्टोपाध्याय यानी A option. Question number fifty three, fifty three का करेक्ट आंसर है मुगल सम्राट यानी कि C option. Question number fifty four, fifty four का करेक्ट आंसर है बी भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। Next question number fifty five, Delhi चलो का नारा ये दिया है सुभाष चंद्र बोस ने यानी ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number fifty six, fifty six का करेक्ट आंसर है अमेरिकी क्रांति यानी A option. Question number fifty seven, fifty seven का जो करेक्ट आंसर है अक्टूबर की गर्मी, इसका मुख्य कारण है उच्च आर्द्रता से जुड़ा उच्च तापमान यानी A option. Next question number fifty, fifty का करेक्ट आंसर है ग्रीनविच टाइम से भारतीय जो I S T यानी I S T कितना आगे है यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो वो है साढ़े पाँच घंटा आगे यानी C option. Next question number fifty nine, fifty nine का करेक्ट आंसर है पानी की उपलब्धता। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सिक्सटी का करेक्ट आंसर है नेपाल और तिब्बत। नेपाल और तिब्बत दो देश हैं, उनके बीच है माउंट एवरेस्ट जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऊंचाई है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस metre. Next question number sixty one, sixty one का करेक्ट आंसर है ये बाहर राष्ट्रीय विकास परिषद यानी C option. Next question number sixty two, sixty two का करेक्ट आंसर है प्राथमिक यानी प्राइमरी क्षेत्र। Question number sixty three, sixty three का करेक्ट आंसर है ये सभी यानी सभी ऑप्शन इसमें करेक्ट है। Question number sixty four, Bihar का शोक, ये नदी है कोसी नदी। Next question number sixty five देखते हैं, सिक्सटी फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो है वैधानिक निगम यानी A option. Question number sixty six, sixty six ये है राज्यों के मुख्यमंत्री यानी बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, वाणिज्यिक बैंक नहीं यानी बैंक नहीं यानी कमर्शियल बैंक नहीं, ये है सिडबी यानी B option. Next question number sixty eight, sixty eight का करेक्ट आंसर है गृह मंत्रालय यानी D option. Question number sixty nine, sixty nine है ए ऑप्शन यानी संसद। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, सेवेंटी का करेक्ट आंसर है बी यानी कि वन ट्वेंटी फोर अनुच्छेद एक सौ चौबीस। Question number seventy one, seventy one का जो करेक्ट आंसर है वो है डी यानी कि सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों। Question number seventy two, seventy two का करेक्ट आंसर है green house gas.
Next question number seventy three, seventy three का करेक्ट आंसर है फेफड़े, यानी कि फेफड़े को प्रभावित करता है pneumonia. Next question number seventy four, seventy four का करेक्ट आंसर है नायलॉन, यानी C option. Question number seventy five, तारों का रंग किस पर निर्भर होता है? ये होता है उसके तापमान पर, यानी कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये मैथ का है, तो इसमें दिया गया five point two one into six point three two minus two point nine two seven two equal to क्या होगा? तो इसकी वैल्यू आएगी थर्टी, यानी कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number seventy seven, seventy seven का करेक्ट आंसर है सी, यानी कि hundred. Question number seventy eight, seventy eight का करेक्ट आंसर है सी, यानी कि बीस percent. Question number seventy nine, seventy nine का करेक्ट आंसर है B. Question number eighty, eighty का करेक्ट आंसर है C, fourteen point two six. Question number eighty one, eighty one का करेक्ट आंसर है cellulose. Question number eighty two, eighty two का करेक्ट आंसर है अवलंब अविलंब अदर विलोकित, यानी बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। Question number eighty three, eighty three का करेक्ट आंसर है Parvati Rudrani Bhavani. Question number eighty four, eighty four का करेक्ट आंसर है नूतन और प-, पुरातन, ये एक दूसरे के विलोम युग में। Question number eighty five, eighty five ख्याली पुलाव पकाना, तो इसका करेक्ट आंसर है असंभव बातों की कल्पना करना, यानी C option. Question number eighty six, महिष शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। तो इसका सही संधि विच्छेद है महा प्लस ऋषि, यानी बी ऑप्शन। अब ये पैसेज है इंग्लिश का, तो इसके क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number eight eighty seven, तो ये लिखा है was Caroline brothers an outdoor type, तो इसका करेक्ट आंसर है नो, यानी कि D option. Question number eighty eight, eighty eight का जो करेक्ट आंसर है वो है बी, यानी for waiting. Question number eighty nine, eighty nine का करेक्ट आंसर है डी, सेटिस्फाई। डिसअपॉइंट का antonym satisfy. Question number ninety, ninety का करेक्ट आंसर है डी, यानी कि lexicography. Question number ninety one, ninety one का करेक्ट आंसर है डी, यानी पत्नी। महिला नीलेश से किस प्रकार संबंधित है। Question number ninety two, नाइन्टी टू का करेक्ट आंसर है डी, यानी कि हंड्रेड जो है इसमें सबसे अलग है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री, तो नाइन्टी थ्री का करेक्ट आंसर है डी, यानी कि शुक्रवार। Question number ninety four, ninety four का करेक्ट आंसर है ए, यानी इनकम्प्लीट। पार्शियल का सिनोनिम क्या हुआ? इनकम्प्लीट। पार्शियल का मतलब होता है आंशिक या अपूर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्टी फाइव, ये रीजनिंग के क्वेश्चन हैं। तो नाइन्टी फाइव का करेक्ट आंसर है ए, यानी कि T A G R F H. Question number ninety six, ninety six का करेक्ट आंसर है बी, यानी कि इनमें से कोई नहीं। Question number ninety seven, ninety seven का करेक्ट आंसर है सी, यानी Gujarat. Question number ninety eight, ninety eight का करेक्ट आंसर है बी, यानी कि चीन। Question number ninety nine, question number ninety nine का जो करेक्ट आंसर है वो है कोलकाता, जो कि अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन हुआ कोलकाता शहर में। और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, उनमें से किस देश के वैज्ञानिकों ने पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है? तो यह है इजराइल, यानी कि डी ऑप्शन। तो दोस्तों कैसे लगा आज का वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा और अपना स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you for watching this video.